नमस्कार फ्रेंड्स, मैं संतोष पाटिल, Santosh Roofing के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, काफ़ी बार ऐसे हो जाता है कि हम इलाबाना टाइल या फिर जो भी है रूफ टाइल लगाते हैं और प्लानिंग करते हैं कि उसके बाद हम आ, गटर लगाना है। आ, गटर लगाने के लिए तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आ, वो कैसे लगानी चाहिए, उसके लिए क्या सिस्टम है वो देखना ज़रूरी है। क्योंकि जब अगर हम कोई नई टाइल लगा रहे हैं और उस टाइम अगर गटर लगा रहे हैं तो फिर वो टाइम पे थोड़ी सी सिस्टम अलग रहती है। लेकिन जब हम पहले एक बार पूरी लग चुकी है टाइल और उसके ऊपर अगर उसके बाद अगर हमें गटर लगानी है तो फिर सिस्टम में थोड़ी सी चेंजेस होते हैं। अभी क्या चेंजेस होते हैं तो फिर मैं आपको एक दिखाऊंगा। एक देख सकते हैं, एक प्लेट वाला जैसे कुछ एल एंगल वाला दिख रहा है आपको, लेकिन इसको हम बोलते हैं <clears throat> जो पीसी ब्रैकेट लगता है तो पीसी ब्रैकेट होल्डर है, ये बढ़िया तरीके से काम करता है। आ, मैं आपको दिखाऊंगा, ये एग्जैक्टली 90 डिग्री में नहीं है, उसकी डिग्री चेंज की गई है। थोड़ा सा यहाँ से आपको स्लाइटली बेंड भी दिखेगा। यहाँ पे उसको चार स्क्रू है, उसकी साइज़ है यहाँ से यहाँ तक 10 इंच है, यहाँ से यहाँ तक 5 इंच आ, है, और जो विड्थ है वो करीब <clears throat> चार इंच के आसपास है। ओके, तो फिर आपने ये प्रोडक्ट देखा, लेकिन इसका यूज़ कैसे होता है और Gutter application कैसे होती है, ये दोनों चीज़ें अभी हम जाके साइट पे प्रैक्टिकली देखेंगे कि एक तो ये ब्रैकेट बैठे बैठेगा कैसे, और दूसरी बात है कि उसके ऊपर जो गटर जो बैठेगी और उसका पानी कैसे हम बाहर निकालते हैं वो भी देखेंगे। आज हम bmimonier का जो लग्जरन गटर है वो कैसे एप्लीकेशन करना है इसका वीडियो देखेंगे।
ये जो नीचे का स्लोपिंग दिख रहा है उसके यूज पे हम अभी bmimonier का लग्जरॉन गटर लगाएंगे। पहले हम ये जो ब्रैकेट है उसको हम पेंट करके लेंगे ताकि आगे जाके कभी जंग ना पकड़े। फ़िलहाल तो हम उसको स्प्रे पेंट करेंगे। आप कोई भी पेंट कर सकते हैं। जनरली अभी मेरे पास यहाँ पे वाइट है तो फिर मैं वाइट लगा के ले लूँगा, क्योंकि जो भी यूज़ का कलर रहेगा अगर वही कलर आप यूज़ करेंगे तो और भी बढ़िया रहेगा, ताकि कुछ अलग ना दिखे। फिर से एक बार हम ब्रैकेट की साइज़ देख लेंगे। यहाँ से यहाँ तक चार इंच है और यहाँ से यहाँ तक दस इंच तक है, और उसकी जो सामने वाली हाइट जो रहेगी वो करीब पाँच इंच तक की रहेगी। यहाँ पे चार होल्स दिए गए हैं जहाँ पे हमें स्क्रू करना है, इजीली हम वहाँ पे स्क्रू कर सकते हैं। करीब वो होल जो बने हैं उसकी जो साइज़ है पाँच एम एम तक है। आप देख सकते हैं सामने वाला जो पोर्शन है वो थोड़ा सा लंबा लिया गया है पाँच इंच तक, वो इसलिए है क्योंकि अगर हमें हाइट एडजस्ट करना है तो सही हो जाएगा। और इसका एंगल भी देख सकते हैं आप, एल एंगल में परफेक्ट नहीं है, थोड़ा सा 90 डिग्री से ज़्यादा ही है। ये देख सकते हैं आप, यहाँ से यहाँ तक थोड़ा सा ज़्यादा है और यहाँ आगे जाने के बाद थोड़ा सा बेंड हो गया है यहाँ पे, यहाँ यहाँ पे। तो फिर ये जो रिक्वायरमेंट है उसी के हिसाब से बनाया गया है। जनरली इसकी जो थिकनेस है वो करीब तीन एम एम तक है।
कुछ इस टाइप का स्क्रू लगेगा हमें, स्टार हेड लगेगा, प्लेन वाला ही स्क्रू लगेगा, सेल्फ टैपिंग की कोई ज़रूरत नहीं है। और उसके साथ एक राउंड प्लग लगेगा अगर हमें ब्रैकेट लगाना है तो। चलिए हम देखते हैं अभी ब्रैकेट भी कैसे लगाते हैं। ये देख सकते हैं, पहले तो यहाँ पे हमें जो पहली टाइल की जो लाइन है वो निकाल के लेनी है और बाद में यहाँ पे अभी अभी हमें ब्रैकेट लगाना है तो ये जो पोर्शन है ये पोर्शन हमें यहाँ पे स्लोपिंग के ऊपर जाना है और ये सामने वाला जो पोर्शन है वो दिखना है हमें यहाँ पे। तो फिर आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये देखिए, अब पहले तो उसके जो स्पेसिफिकेशन के स्पेसिफिकेशन के हिसाब से हमें वहाँ पे ये लगा के लेने हैं और देखना है उसकी <clears throat> जो साइज़ बैठ रही है वहाँ पे यूज़ पे, तो क्या सही बैठ रही है या नहीं है। ओके, यहाँ पे ये देख सकते हैं होल के लिए जगह भी है, तो फिर पहले उसको मार्किंग करके भी लेना है यहाँ पे। अभी हमें अभी सामने का जो हिस्सा है वो करीब एक इंच तक बाहर निकालना है। वो इसलिए होता है क्योंकि तीन इंच अगर टाइल हमारी पहले से ही बाहर निकली होती है तो फिर एटलीस्ट एक इंच अपना जो लग्जरन गटर है वो बाहर आना ज़रूरी है बहुत ही। तो फिर अभी हम उसका साइज़ चेक करेंगे एक बार। देख सकते हैं तीनों तरफ से अगर हमने देखा यहाँ पे तो एग्जैक्टली अभी एक एक इंच बाहर है। यहाँ पे शायद आपको टेप से नहीं दिख रहा है क्योंकि इतनी जगह नहीं है वहाँ पे कि हम वो दिखा सके। हमारा एक बार ब्रैकेट सेट होने के बाद हम हमने अभी यहाँ पे कंक्रीट बीट की मदद से अभी यहाँ पे चार जगह पे चार होल बना के लिए हैं, जिसकी वजह से अभी हमें वो ब्रैकेट लगाना बहुत ही आसान हो जाएगा। अभी जहाँ पे हमने होल बनाया है बिल्कुल वहीं पे हम अभी रावल प्लग लगा के ले लेंगे ताकि हमें स्क्रू करने में आसानी हो जाए। अभी रिक्वायरमेंट के हिसाब से अभी हम यहाँ पे स्क्रू करके ले रहे हैं, तो फिर एक बार ब्रैकेट फिट हो जाएगा तो फिर आगे काम कर सकते हैं उसमें। पूरे ब्रैकेट्स लगाने के बाद कुछ इस तरीके का व्यू आएगा और उसके ऊपर हमने टाइल भी लगाई है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। पीसी ब्रैकेट होल्डर लगाने के बाद वहाँ पे एक लेवल बनाई गई जिसकी वजह से पानी एक साइड में जाए और उसके बाद हम अभी पीसी ब्रैकेट बिठा रहे हैं बिल्कुल उस होल्डर के ऊपर। अभी इसके लिए हमें जो सेल्फ ड्रिलिंग स्क्रू लगने वाले हैं वो करीब एक इंची सेल्फ ड्रिलिंग स्टार हेड लगने वाले हैं, जिसकी मदद से अभी हम यहाँ पे काम कर सकते हैं। ये देख सकते हैं आप यहाँ पे लगा रहे हैं। पहले तो दो दो स्क्रू लगा के उसको फिक्स किया जाता है और बाद में चार स्क्रू लगाए जाते हैं, मतलब टोटल चार स्क्रू हो जाते हैं। पीसी ब्रैकेट होल्डर का पीसी ब्रैकेट बैठने के बाद जो हिस्सा रहता है वो चाहिए तो आप काट भी सकते हैं उसको, उसको कोई रिक्वायरमेंट बाद में रहती नहीं है। वो खाली हाइट एडजस्ट करने के लिए, लेवल के लिए खाली वो ज़्यादा पाँच इंच तक लिया गया है।
चलिए गटर की साइज़ भी देख लेते हैं। ये देख सकते हैं पौने तीन इंच अंदर का हिस्सा है। जो विड्थ रहती है आप देख सकते हैं यहाँ पे करीब सवा छः इंच तक है और सामने वाली जो हाइट रहती है वो करीब साढ़े चार इंच तक आती है और जो उसकी जो लेंथ रहती है वो करीब 3.6 मीटर तक आ जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक नॉच है, जैसे अटक हम बोल सकते हैं उसको, और एक सामने वाली साइड में भी आ जा, आ जाता है। ये देख सकते हैं ये जो डिज़ाइन किया गया है बिल्कुल इसमें अपना पीसी ब्रैकेट बैठेगा और ये इतना बढ़िया बैठेगा कि वहाँ से निकलने का कोई चांस है ही नहीं है। अभी हम यहाँ पे पूरा एक गटर का मेजरमेंट लिया है तो फिर एक 21 इंच का एक एक्स्ट्रा टुकड़ा भी आ रहा है, तो फिर इसके हिसाब से अभी हम उसको काट रहे हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं अभी हम यहाँ पे ग्लू लगा रहे हैं और बिल्कुल वहीं पे हम एक्सपांशन फनल लगाएंगे। गटर के आउटसाइड में और एक्सपांशन फनल के अंदर की साइड में हमें ग्लू लगाना ज़रूरी है। ये देख सकते हैं आप यहाँ पे। अभी जब भी हम ये ग्लू लगाएंगे तो फिर उसी वक्त आपको ज़्यादा देर नहीं लगानी है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों तरफ पे अटकना है, यहाँ पे अटक गया और ये साइड में अटक गया है। ये देख सकते हैं एक बार ये सेट हो गया तो फिर अपनी गटर बन गई है। अभी ये दूसरी साइड भी है जहाँ पे अभी हमें सेम ही प्रोसेस करनी है, जैसे कि अभी हम इसके आउटसाइड में ग्लू लगा रहे हैं और जो अपना फनल है उसके भी इन साइड में ग्लू लगाना है। सेम ही प्रोसेस रहेगी, देख सकते हैं आप यहाँ पे। तो उसी के हिसाब से अभी हमें यहाँ पे दूसरी साइड जो है वो भी लगा ले लगा के लेनी है ताकि हमारा एक्सपांशन फनल जो है वो फिट हो जाए। आप देख सकते हैं यहाँ पे हम अटक रहे, एक जगह पे अटक गया है, अभी दूसरी जगह पे भी अटक गया है। ये ध्यान में रखिए जब भी आप आ, काम करेंगे कभी। यहाँ पे ये देख सकते हैं ये जो नॉच है यहाँ पे दोनों जगह पे एक बार अटक गया तो अपना फाइनल हो गया। यहाँ पे कितना अंदर लेना है वो आप डिसाइड कर सकते हैं। जहाँ पे गटर ख़त्म होती है वो साइड में हमें ये एंड कैप लगा के लेनी है। सेम ग्लू लगाना है आउट साइड में और ये जो एंड कैप है वहाँ पे भी ग्लू लगाना है और बिल्कुल कुछ इस तरीके से उसको जोड़ना है। तो ये हो जाएगा अपना जो एंड कैप है वो लगा के। ये है हमारा पीसी ब्रैकेट जहाँ पे अभी हमारा काम है। यहाँ पे अभी हमें गटर लगानी है। देख सकते हैं चारों होलों में चार स्क्रू लगाए गए हैं हर जगह पे। काफ़ी बढ़िया तरीके से एप्लीकेशन हुआ है यहाँ पे। कुछ इस तरीके से अभी ये कंप्लीट है। अभी आप इसको हम थोड़ा सा खींच के देख लेंगे। ये देखिए कुछ बेंड वेंड होने की ज़रूरत मतलब कंडीशन है नहीं, या फिर वो टूटने की भी कोई आसार है नहीं, क्योंकि बहुत बढ़िया स्ट्रांग रहता है पीसी ब्रैकेट। थोड़ा सा अंदर से भी अगर हम देख लेंगे, यहाँ पे एक देख सकते हैं, यहाँ पे एक इंच का गैप है थोड़ा सा।
अभी ये पीसी ब्रैकेट में हम अभी गटर लगा के ले लेंगे। जो सामने का हिस्सा है वो पहले ऊपर की तरफ से उसको अटकना है। आप देख सकते हैं यहाँ ये साइड में जो पीसी ब्रैकेट दिख रहा है सामने की तरफ से, वहाँ पे अटक गया है। अभी हम थोड़ा सा देख लेंगे यहाँ पे कि नीचे की तरफ से और अंदर की तरफ से हम देख लेंगे। यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे प्रेस करना है आपको, एक बार प्रेस हो जाएगी तो गटर आराम से बैठ जाएगा। ये देखिए यहाँ पे प्रेस हो गया तो अटक गई है। अभी वैसे ही यहाँ पे भी हम देख लेंगे। ये देखिए यहाँ पे जहाँ जहाँ पे भी हम प्रेस करेंगे, ये देखिए एक बार प्रेस हो गया तो अटक गया, ये देख सकते हैं यहाँ पे। तो इतनी जितनी भी पीसी ब्रैकेट है वहाँ पे एक बार आपको प्रेस करना है, एक बार प्रेस हो गया अटक गया, बात खत्म हो गई। वहाँ पे कोई भी स्क्रू लगाने की, कोई झंझट करने की ज़रूरत है नहीं वहाँ पे। ये देख सकते हैं आप, बढ़िया तरीके से लगे और यहाँ पे एंड कैप भी आ गया। अभी ये अपना जो गटर है हम थोड़ा सा ऊपर से देख रहे हैं, ये देख सकते हैं ऑलमोस्ट पीसी ब्रैकेट दिखता ही नहीं क्योंकि वो बहुत ही ट्रांसपेरेंट है। ये देखिए अंदर की तरफ से लग गया है और ये थोड़ा सा उसका जहाँ पे हमारा पीसी ब्रैकेट होल्डर है यहाँ पे, ये देख सकते हैं चारों स्क्रू भी लग गए हैं, दो स्क्रू तो दिख रहे हैं। तो कुछ इस तरीके से उसका व्यू रहेगा। यहाँ पे अपना ये जो एक्सपांशन फनल है ये देख सकते हैं यहाँ पे। अभी तो पूरा होल नीचे से तक दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे अभी डाउन स्पाउट आने वाला है। और यहाँ पे ये एंड कैप है जो हमने पहले ही फिट करके ली थी। ये है हमारा एक्सपांशन फनल जो कि बाहर से कुछ इस तरीके से दिखेगा और उसके नीचे बिल्कुल यहाँ पे डाउन स्पॉट लगाने के लिए ये देख सकते हैं यहाँ पे जगह है, काफ़ी बढ़िया है और 360 डिग्री में घूमता भी है। यहाँ पे दो जगह पे ऐसे कुछ अटकने के लिए जगह है जो कि अपना जो डाउन स्पॉट आ जाएगा वो लग जाएगा यहाँ पे।
ये हम देख सकते हैं यहाँ पे ये है डाउन स्पॉट एल्बो, बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। और यहाँ पे काफ़ी बढ़िया तरीके से इसकी गाइडलाइन दी गई है कि जिस साइड में पानी जाएगा उसकी तरफ वो एरो किया गया है, तो फिर आपको लगाने में कोई दिक्कत नहीं है और इजीली समझ में आ जाएगा। तो ये बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। ये ऊपर की तरफ से पानी जाएगा, नीचे की तरफ से यहाँ से आ जाएगा और यहाँ पे दूसरा एक पाइप इंसर्ट हो जाएगा यहाँ पे। तो ये भी देख सकते हैं आप, और दोनों तरफ से भी उसको गाइडलाइन दी गई है। ये जो पार्ट है ये अटकने के लिए है और इसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा होता है कि ये एक्सपांशन फनल में अटकने के लिए उसका यूज़ होता है। आप ये जो प्रोडक्ट देख रहे हैं इसको डाउन स्पॉट हैंगर बोलते हैं, जिसको दो जगह पे स्क्रू करने के लिए जगह होती है। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक और उसके नीचे एक है। और ये देख सकते हैं आप, इसको लगाने के लिए बहुत ही बढ़िया है। ये प्रेस और फिट का सिस्टम है, ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल इस तरीके से हो जाएगा। आपको कोई स्क्रू अलग से लगाने की ज़रूरत नहीं। ये एक बार दीवार में लगा के हो गया तो फिर बाद में इसको इजीली हम वहाँ पे लगा सकते हैं। यहाँ पे दो होल दिए गए हैं जहाँ पे हम दीवार में उसको फिट कर सकते हैं। ये देख सकते हैं आप, बहुत बढ़िया प्रोडक्ट है।
अभी हम एक एल्बो ऑलरेडी एक जो हमें हॉरिजॉन्टल डाउन स्पॉट लगाना है उसको लगा के ले रहे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे इजीली लग जाएगा ये ऐसे, ओके। और वही अभी हम और एक एल्बो जो है वो ऑलरेडी एक्सपांशन फनल को लगा के लिया है पहले ही, और ये देखिए यहाँ पे फिट बैठ गया, इजीली बैठ जाएगा ये। ये होने के बाद जो नीचे वाली जो वर्टिकल पाइप है उसको पहले मार्किंग करा के लिया, और ये देख सकते हैं यहाँ पे एक एज है, ये एज से एक पाँच एम एम तक ऊपर तक पाइप जानी चाहिए ऐसे कुछ यहाँ पे, और इसके हिसाब से हमें मार्किंग करके लेनी है और बाद में पाइप का जो भी छोटा सा ऊपर का हिस्सा रहेगा वो काटना है आपको। ये देख सकते हैं जनरली जो एल जो डाउन स्पाउट है उसकी जो साइज़ रहेगी वो 2.5 इंच बाय 2.5 इंच रहेगी, मतलब ढाई इंच बाय ढाई इंच का साइज़ रहेगा उसका। यहाँ पे अगर आपको ऐसा लगता है कि जो डाउन स्पॉट लगा रहे है इसका कुछ एंगल अलग होना चाहिए, ये देख सकते हैं, तो वैसे आप घुमा भी सकते हैं उसको। ये एक बढ़िया ऑप्शन है हमारे पास यहाँ पे। डाउन स्पॉट अगर हमें काटना है तो हम इजीली सेम ब्लेड से काट सकते हैं, जैसे कि जिससे हम mineral टाइल काटते हैं या फिर एम एस पाइप जो काटते हैं, सेम वही ब्लेड यूज़ होता है यहाँ पे, तो फिर इजीली हम यहाँ पे उसको काट के ले सकते हैं। ये देख सकते हैं आप, बहुत ही ईजीली कट जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। तो ये हो गया हमारा कटिंग भी कंप्लीट। जहाँ पे हमें डाउन स्पॉट हैंगर लगाना है वहाँ पे पहले मार्किंग करनी चाहिए और वो भी लेवल में होनी चाहिए। और अभी यहाँ पे हमने लेवल में उसकी मार्किंग करके उसके अभी हिसाब से अभी हम यहाँ यहाँ पे कंक्रीट की बीट से अभी दो होल बनाएंगे, एक ऊपर रहेगा एक नीचे के साइड में रहेगा। अभी ये ऊपर की साइड में हो गया और नीचे की साइड में भी अभी ये होल तो बन गया है। तो कुछ अभी इस तरीके से होल बनने के बाद उसमें रावल प्लग डालना है और उसको सही तरीके से फिटिंग करके लेना है ताकि उसके ऊपर से हम डाउन स्पॉट लगा सकें। ये देख सकते हैं आप यहाँ पे स्टार स्क्रू लगाए गए हैं जिसकी लेंथ रहेगी करीब एक से सवा इंच तक, काफ़ी है। ये देख सकते हैं यहाँ पे। पहले तो हमने जो डाउन स्पॉट लगा के लिए थे वो खाली एक प्रैक्ट मतलब सैंपल के तौर पे लगा के लिए थे, क्योंकि हमें काफ़ी जगह पे कटिंग वगैरह करना था। अभी जो हम लग रहे लगा रहे हैं तो ये परमानेंट है, क्योंकि उसको हम अभी ग्लू भी लगा चुके हैं और अभी ये परमानेंट हो जाएगा। ग्लू लगाना ज़रूरी है क्योंकि वो जगह से हिलेगा नहीं या फिर कभी निकल के गिरेगा नहीं। ये देख सकते हैं जहाँ जहाँ पे भी उसके जॉइंट्स आ जाएंगे तो वहाँ पे ग्लू लगाना बहुत ही ज़रूरी है। तो इसी के हिसाब से अभी हम चारों तरफ से ग्लू लगाएंगे और उसको फिट करेंगे।
अभी यहाँ पे हमें वर्टिकल डाउन स्पॉट लगा के लेना है, ये देख सकते हैं आप। यहाँ पे इजीली हमारा वर्टिकल डाउन स्पॉट भी हो गया लग के। और उसके बाद हम इसको जो down spot down spot clip है इसमें अभी ये देखिए यहाँ पे लगा सकते हैं हम इजीली, और खाली प्रेस फिटिंग है तो फिर इजीली हो जाएगा।
ये देख सकते हैं इस साइड में भी, ये देख सकते हैं यहाँ पे इजीली अटक जाएगा, खाली थोड़ा सा प्रेस करना है आपको, थोड़ा सा जोर लगा के अगर प्रेस कर देंगे तो फिट हो जाएगा। ये देख सकते हैं आप, हर तीन फीट के ऊपर एक क्लिप होनी ज़रूरी है, जिसकी वजह से वो उसका जो वेट वगैरह है, जब भी पानी का कोई प्रेशर आ जाएगा तो फिर आराम से ले सकते हैं, या फिर एक मीटर के ऊपर अगर रहेगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो कुछ इस तरीके से हमारा गटर दिखेगा लगाने के बाद, आप देख सकते हैं यहाँ पे। कुछ हम जब अंदर से देखते हैं तो कुछ इस तरीके से दिखेगा आपको। थोड़ा सा पीसी ब्रैकेट भी इसमें दिख रहे हैं, लेकिन लाइन लेवल और जो अंदर का परफेक्शन है वो एकदम परफेक्ट है, बहुत बढ़िया दिख रहा है। और अगर हम इसी गटर को अगर ऊपर से देखते हैं तो कुछ इस तरीके से दिखेगा।
फ्रेंड्स, मुझे लगता है कि आपने पूरा वीडियो ठीक तरह से देखा है। अगर आपको ये वीडियो हमारा अच्छा लगा, अगर आपके किसी काम का हो गया तो डेफिनेटली लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मैं संतोष पाटिल, Santosh Roofing के यूट्यूब चैनल में। धन्यवाद फ्रेंड्स।